अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे पार्ट्स ऑफ ए plant. जैसा कि आप जानते हैं, जिस तरह इंसान के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, इसी तरह प्लांट्स के भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। इंसान के पार्ट जैसा कि लेग होता है, हेड होता है, आर्म होते हैं, नोज़, आई, लिप्स वगैरह, इसी तरह प्लांट्स के भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने बनाया है एक प्लांट। यहाँ पर देखो, ये है इसके रूट्स, ये है और एक पार्ट जिसको कहते हैं स्टेम, यह है इसका फ्रूट, यह है इसका लीफ, ये देखो यहाँ पर ये है इसका ब्रांच, ये देखो यहाँ पर ये है इसका फ्लावर। ठीक है, जो पार्ट प्लांट का सॉइल के अंदर होता है उसको कहते हैं रूट सिस्टम। जो पार्ट सॉइल के बाहर होता है उसको कहते हैं शूट सिस्टम। It's इस शूट सिस्टम में देखो, इसमें फ्लावर्स आते हैं। ये फ्लावर्स बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल होते हैं। ये फ्लावर्स बाद में डेवलप होते हैं इनटू फ्रूट्स, उसी फ्रूट्स में से सीड्स बन जाते हैं। अब अगर हम बात करेंगे इस ब्रांच की, ये ब्रांच अराइज होते हैं इसी स्टेम से। ठीक है, यही इसका लीफ, इस प्लांट का ये जो लीफ होता है इसको हम कहते हैं food factory, food factory of plant. क्यों? क्योंकि ये जो प्लांट का फूड बनता है ये इसी लीफ में बनता है। अगर इसकी स्ट्रक्चर की बात की जाए, इस लीफ के दो मेन पार्ट्स होते हैं। यहाँ पर देखो, यही इसका लीफ स्टॉक जिसको पीटियोल कहते हैं। ये ये वाला पार्ट ब्रॉड, इसको कहते हैं लीफ ब्लेड और लेमिना।
ठीक है। यतत वुचो तुम यथ अख मेन when आसान, यथ अस वनान यह हसा गो मिडरिब। फिर बहुत सारे वेनलेट्स निकल आते हैं इसी मेन वैन से, ठीक है। इसी लीफ को कहते हैं food factory of the plant. क्यों? क्योंकि इसमें एक ग्रीन पिगमेंट होता है जिसको क्लोरोफिल कहते हैं। इसी क्लोरोफिल के ज़रिए ये क्या करता है, फोटोसिंथेसिस। उसके बाद ये अपना गुज़ा खुद तैयार करता है। कौन? ये प्लांट, ठीक है। अब ये देखो, ये है इसका फ्रूट। ये जो फ्रूट होता है it is the fleshy part of the plant. ये फ्लैशी पार्ट होता है जिसको बाद में प्लांट्स और एनिमल्स खाते हैं, ठीक है। ये फ्रूट जो होता है इसी में बहुत सारे सीड्स होते हैं, जिन सीड्स को हम कहते हैं ये है जिनमें बेबी प्लांट्स होते हैं, बेबी प्लांट्स जो बाद में दूसरे प्लांट में डेवलप हो जाते हैं। कौन? यही बेबी प्लांट्स जो प्रेजेंट होते हैं सीड्स में, यही सीड्स प्रेजेंट होते हैं किन में? इन्हीं फ्रूट्स में। अगर इसके स्टेम की बात की जाए, ये जो स्टेम होता है इसका स्टेम इस प्लांट का, it is the main part of the shoot system. ये मेन पार्ट होता है शूट सिस्टम का, मेन पार्ट होता है। It keeps the plant straight above the ground, ठीक है। ये स्टेम अगर हम छोटे छोटे प्लांट्स की बात करेंगे, ये जो स्टेम उनमें होता है बहुत ही सॉफ्ट होता है और ग्रीन कलर का होता है। अगर बड़े बड़े ट्रीज की बात की जाए, उनमें जो स्टेम होता है वो थिक, स्ट्रॉन्ग और ब्राउन कलर का होता है and form the trunk of the tree, ठीक है। अब है इसका रूट सिस्टम। ये जो रूट सिस्टम है इस प्लांट का, ये जो रूट्स होते हैं these are underground parts, underground parts. It holds the plant firmly, holds the plant firmly in the soil and it absorbs water and nutrients.
और मिनरल्स। कौन? यही रूट्स। इस रूट्स के दो टाइप्स हैं। One is called the tap root, second is called the fibrous root. Tap root, the tap root has one main root which grows from the base of the stem into the soil, and many small roots branch out from the main root. For example, यहाँ पर हम दिखाएंगे एक रूट, ये देखो, ये है कैरेट, इसका एक मेन रूट होता है जिससे बहुत सारे स्मॉल रूट्स अराइज होते हैं। इसी रूट को कहते हैं मैन टैप रूट, जिसमें एक मेन रूट होता है जिस मेन रूट से बहुत सारे रूट्स अराइज होते हैं। Fibrous roots, the fibrous roots consists of a bunch of bushy roots that grow from the base of the stem. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर दिखाएंगे हम ग्रास, ये जो इसका स्टेम होता है इस प्लांट का, इस स्टेम से a bunch of roots, bushy roots grow करते हैं। ठीक है, इसको कहते हैं फाइब्रस रूट्स। फॉर एग्जाम्पल ये होता है ग्रासेस में, पैडी एटसेट्रा। ठीक है, समझ में आया? शुक्रिया।